Hello students, today we will solve the previous year questions of chapter number 2 polynomial class 10th. So we have first question, the number of zeros for a polynomial px whose graph is given in the figure is dash. ये क्वेश्चन हमारे पास CBSE 2020 में आया हुआ है। हमने यहाँ पर सिर्फ इतना बताना है कि जो आपके पास ये ग्राफ दिख रहा है इसका नाम है px। यहाँ पर आपको px नाम दिया गया है इसका। आपने इसके जीरोस बताने हैं। जीरोस का मतलब होता है सोल्यूशन, जिसका अल्टरनेट नेम है सोल्यूशन, उसके बिना इसको हम रूट्स भी बोलते हैं। इसके हमने जीरोस बताने हैं कि कितने हैं। ग्राफ जब भी आपने देखना है तो यही आपने नोट करना है कि ये एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट्स पर मीट कर रहा है। That's is now. अगर ये तीन पॉइंट्स पर ये टच कर रहा है एक्स एक्सिस को, वाई एक्सिस नहीं आपने देखना, ये वाई एक्सिस हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हमने सिर्फ यही देखना है कि ये, ये ग्राफ एक्स एक्सिस को टच करे या बाइसेक्ट करके या इंटरसेक्ट करके जाए। ये थ्री पॉइंट्स पर ये इंटरसेक्ट हो रहा है, इट मींस इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होने वाले हैं थ्री। अगर ये कोई ग्राफ और होता, सपोज ऐसा कोई ग्राफ होता जो ऐसे जाता, तो इसके कितने सॉल्यूशंस आपके पास आने थे? वन, टू, थ्री, फोर। इसके क्योंकि ये फोर पॉइंट्स पर एक्स एक्सिस को मीट कर रहा है, टच कर रहा है, चाहे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इसके बनने थे आपके पास number of zeros equals to four. एक और एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो कोई ऐसे होता है ग्राफ, अगर कोई ऐसा ग्राफ है तो इसके नंबर ऑफ जीरोस या सॉल्यूशंस कितने बनने हैं? पॉइंट देखिए, ये एक्स एक्सिस को सिर्फ और सिर्फ दो पॉइंट्स पर ही मीट कर रहा है, इट मीन्स इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होने वाले हैं टू। ओके, तो number of zeros equals to two. Please take the screenshot. Okay बेटा, अभी हमारे पास है second question, question number two, number of zeros of P X. P F means आपके पास एक कर्व है, इसके अपने नंबर ऑफ सॉल्यूशंस बताने हैं, जीरोस बताने हैं। ये क्वेश्चन हमारे पास CBSE 2021 में आया था। देखिए यहाँ पर भी वही कंसेप्ट लगेगा कि ये जो ग्राफ जा रहा है एक्स एक्सिस को कितने पॉइंट्स पर मीट करता हुआ जा रहा है, ये मिल रहा है तीन पॉइंट्स के ऊपर। ओके, तो इसके नंबर ऑफ जीरोस जो बनने हैं वो है थ्री। थ्री मतलब सी ऑप्शन, ये आपका करेक्ट आंसर है। Please note down.
नाउ बेटा we will solve the question number 3। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 की स्टेटमेंट क्या है? एक क्वाड, uh, एक quadratic polynomial the product and sum of whose zeros are 5 and 8। हमारे पास एनसीईआरटी बुक में जो दिया गया है वो है पहले सम ऑफ जीरो, देन है प्रोडक्ट ऑफ जीरो। बट यहाँ पर हमें दिया गया है पहले प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, देन उसने बात की है सम ऑफ जीरोस के बारे में। इट मीन्स यहाँ पर सोल्यूशन में हम करेंगे, पहले प्रोडक्ट ऑफ जीरो है, प्रोडक्ट ऑफ जीरो मतलब हमारे पास पहला नंबर 5, दूसरे नंबर पर आता है हमारे पास सम ऑफ जीरोस, सम मतलब यहाँ पर हम एस ले लेंगे, सम ऑफ जीरो है सेकंड नंबर पर जो है हमारे पास 8। ये चीज़ आप ध्यान से देखिए, पहले उसने प्रोडक्ट बोला है, नंबर हमारे, हमारे पास है पहला 5, सेकंड नंबर पर हमारे पास है सम, सेकंड नंबर पर हमारे पास नंबर है 8। ओके, ये अपने पास आ गया product is 5 and sum is 8। उसने बोला है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आपने फाइंड आउट करनी है। हमारे पास क्वाड्रेटिक, अ, पॉलिनोमियल फाइंड आउट करने का एक दो त्रि-, दो तीन हमारे पास मेथड है, जिनमें से आपको शॉर्टकट एक बताता हूँ। X square minus sum of zero साथ में x plus product of zeros, ये होता है हमारे पास। तो यही फॉर्मूला हम यहाँ पर लगाते हैं, इनमें से हमने एक चूज करना है। तो एक्स स्क्वायर आ गया हमारे पास एज इट, माइनस एस की वैल्यू हम पुट करेंगे, एस की वैल्यू है हमारे पास 8, साथ में आया एक्स प्लस पी। तो फॉर्मूला आपको आना चाहिए x square minus sum of zeros into x plus product of zeros. Okay, मैंने एस की वैल्यू पुट कर दी और पी की वैल्यू पुट कर दी, तो मेरे पास आंसर आया x square minus eight x plus ये पी, पी की वैल्यू यहाँ पर आपके पास है 5, तो यहाँ पर आप 5 पुट कर दीजिए। ओके, तो ध्यान देने वाली बात है कि हमारे पास तो ये बिना के के आया, के क्या है आपके पास एक कांस्टेंट नंबर है। अगर आपको एक ही पॉलिनोमियल चाहिए तो ये इनफ है। अगर इनकी आपको फैमिली चाहिए, ठीक है, जिनका sum of zero and product of zero यही दोनों आए, ओके, तो आपने करना क्या होता है, साथ में आपने कोई भी कांस्टेंट मल्टीप्लाई कर देना है। फॉर एग्जांपल मैंने के कर दिया एंड इनमें से एक आंसर आपको मिल जाएगा, जैसे कि x square minus eight x plus five, ये अपने पास पहला ही ऑप्शन पड़ा हुआ है, ये correct answer is A. Okay, तो ये फॉर्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखिए x square minus sum of zeros, ठीक है, साथ में x plus product of zero, जिसको आप पी बोल सकते हो, यही हमारा फॉर्मूला है। Please take the screenshot.
Now बेटा we will solve the question number 4. What is the statement? The quadratic polynomial, the sum of whose zeros is minus 5 and their product is 6. हमें दिया हुआ है कि आपने एक तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फाइंड आउट करनी है जिसका sum of zeros and product of zeros आपको दिया हुआ है। हम यहाँ पर सॉल्व में चलते हैं। पहले हमें क्या दिया है, ये चीज़ आपने ध्यान से देखनी होती है। पहले सम है या प्रोडक्ट है आपके पास। जैसे मेरे पास सम है, सबसे पहले आपको सम दिया हुआ है, एस लिख लिया आपने। नंबर कौन सा है सबसे पहले देखिए यहाँ पर sum is minus five and product देखिए यहाँ पर आपके पास प्रोडक्ट ये पड़ा, प्रोडक्ट इज 6। ओके, तो आपने यहाँ से देखना है कि इनमें से कौन सी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है जिसका सम ऑफ जीरो माइनस फाइव है एंड प्रोडक्ट ऑफ जीरो सिक्स है। वही रहा अपने पास method, x square minus sum of zeros into x plus product of zeros. Okay, x square minus sum of zeros x plus product of zeros. तो इसके अकॉर्डिंगली हमारे पास आ गया x square minus sum of zero is minus five, minus five into x plus product of zeros, ये रहा अपने पास 6। तो यहाँ से अपने पास आफ्टर सॉल्व एक्स स्क्वायर, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, यहाँ से आया 5 और साथ में है x plus 6। ऑप्शन चेक कीजिए कि कौन सा ऑप्शन सही बन रहा है अपने पास। ये भी राजे फर्स्ट क्वेश्चन ही, फर्स्ट ऑप्शन ही अपना राइट आंसर है, x square plus five x plus six. तो option number A is the correct. ये क्वेश्चन आया हुआ है आपके पास सीबीएसई 2020 में, please note down. Now we will solve the question number 5। आप ये क्वेश्चन नंबर चेक कर लेना, 5 है जो आपके पास 6 है। ये क्वेश्चन आपको आया हुआ है सीबीएसई 2013 में। इफ वन इज वन जीरो, मतलब जो 1 है आपके पास नंबर, ये एक जीरो है बेटा। किसका जीरो है? Of the given polynomial P x. ये आपके पास पॉलिनोमियल है आपके पास, इसका जीरो है एंड आपने फाइंड आउट करना है ए का value. What is the value of a? Okay, मैं दोबारा आपको रिपीट कर देता हूँ। 1 क्या है बेटा? 1 एक सोल्यूशन है, जीरो है किसका? ये गिवन पॉलिनोमियल पी एक्स का, एंड आपने फाइंड आउट करनी है वैल्यू ऑफ ए। ओके, तो सोल्यूशन में जाइए।
सबसे पहले आपने जो पॉलिनोमियल है पी एक्स, इसको रीराइट कीजिए, a x square minus three a minus one into x minus one. Okay, p x equals to a x square minus three a minus one x minus one. ये वन क्या है आपके पास, एक जीरो है। ओके, तो x इक्वल टू वन, आप क्योंकि हमारे पास x में है ये पॉलिनोमियल तो आप x लोगे, x equal to one is a zero. Okay, तो आप पुट कर सकते हो, put x equal to one in, इसको आप नंबर दीजिए वन, इन इक्वेशन नंबर वन। यहाँ पर आप पुट करो, जब आपने पुट किया x की जगह पर वन करोगे, यहाँ पर भी a one square minus three a minus one, साथ में यहाँ पर भी वन आ गया, माइनस वन। ओके, जहाँ जहाँ पर x था वहाँ वहाँ पर मैंने वन पुट किया। ओके, यहाँ पर भी मैंने कर दिया। देखो बेटा, ये चीज़ हमारे पास नाइन्थ में हमने रीड की हुई है, अच्छे से सीख कर आए हुए हैं कि अगर ये इसका जीरो है तो इसमें पुट करने के बाद जो आपके पास पी वन या पी टू कुछ भी है जो आप पुट करते हो वो आपके पास आंसर आता है डायरेक्ट जीरो। ये नाइन्थ क्लास का कंसेप्ट है, हमने नाइन्थ में अच्छे से सीखा हुआ है। ये जीरो बन जाएगा क्योंकि ये रिमाइंडर है हमारे पास, रिमाइंडर का वर्क करने लग जाता है। तो ए आ गया हमारे पास। वन का स्क्वायर क्या होता है, वन का स्क्वायर मतलब one square equals to one multiply one. One को आपस में ही मल्टीप्लाई करना है, one multiply one is one. Okay, तो वन आ गया हमारे पास, minus three a minus one, one से कोई भी चीज़ मल्टीप्लाई हो जाए तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, तो वो इसलिए हमने वन को लिखा ही नहीं। तो minus one, zero equals to a को वन से मल्टीप्लाई किया ए आ जाएगा, माइनस पहले इसको मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ये ए है प्लस का, ये नंबर है माइनस का, ये प्लस माइनस माइनस हो गया, थ्री को ए से किया थ्री ए आ गया। ये देखिए माइनस को माइनस से मैंने मल्टीप्लाई किया तो प्लस आया, थ्री को वन से किया three minus one. Okay, zero equals to, आप ए वाले जो होते हैं लाइक टर्म्स उनको प्लस या माइनस कर सकते हो, एंड जो नॉर्मल नंबर से हमारे पास उनको प्लस या माइनस कर सकते हो। देखिए यहाँ पर ये है अपने कुछ भी नहीं है सिंबल, तो प्लस आप राइट कर सकते हो। ये अपने पास प्लस का नंबर, ये माइनस का नंबर, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। थ्री में से वन गया टू, टू ए आ गया, इस पर सिंबल लगेगा बढ़ेगा, बड़ा ये नंबर है थ्री तो इसका सिंबल आ गया हमारे पास। यहाँ पर भी वही कंसेप्ट, ये एक नंबर प्लस का है, एक नंबर माइनस का है, plus minus minus, three minus one is two, symbol लगेगा हमारे पास बड़े का, बड़ा कौन है थ्री, तो बड़े का सिंबल लग गया। ये आप ऐसे कीजिए, जो हमारे पास टू ए है इसको लेफ्ट में लेकर आइए, तो ये अगर ये लेफ्ट में आएगा तो ये सिंबल अपना चेंज करेगा, टू ए प्लस का हो गया इक्वल्स टू टू।
एंड ये जो 2 है अपने पास, यहाँ पर ध्यान से देखिए मल्टीप्लाई हो रहा है एक के साथ, दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा। After cutting you will get the answer is 1। तो option number A is our right answer. Okay बेटा, so please take the screenshot. जी बेटा, हमारे पास अभी है question number 6। The graph of polynomial P x cut the x axis at 3 points and touch it at 2 other points. The number of zeros of P x. हमारे पास क्या होने वाले हैं, देखिए बेटा, हमारे पास हमारा स्टार्टिंग में भी हमने फर्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस किया था कि अगर कोई भी आपके पास पॉलिनोमियल है, आपने यही देखना होता है कि वो एक्स एक्सिस को जहाँ तो इंटरसेक्ट करके जाए, जहाँ उसको टच करके जाए। देखो इंटरसेक्ट एंड टच में क्या फ़र्क होता है, ठीक है। देखो इंटरसेक्ट कैसे करके चला गया है, जैसे ये कटिंग करके आगे पास आउट होके चला गया है, इसे बोलते हैं हम इंटरसेक्ट करके जाना, मिलकर जाना, ठीक है। जैसे बाइसेक्ट करके, जहाँ बाइसेक्ट कर सकता है, जहाँ कहीं से भी इसको कटिंग करके जा सकता है, ये होता है इंटरसेक्ट करना। नॉर्मली टच करने का मतलब होता है जैसे ग्राफ आया हमारे पास, पॉलिनोमियल आई और इसको एक पॉइंट पर टच करके आगे चली गई, इसे बोलते हैं टच करना, ठीक है। और कहीं पॉइंट पर भी ये टच कर सकती है, ऊपर गई फिर वापस आई और टच करके फिर वापस चली गई। हमारे पास ये कह रहा है कि एक आपके पास पॉलिनोमियल है, वो एक्स एक्सिस पर 3 पॉइंट्स पर ये मिलती है और उसको कटिंग करती है। देखिए the graph of polynomial P x cut the x axis at 3 points, ठीक है। यहाँ पर ले लेते हैं, ये एक पॉइंट पे किया, फिर सेकंड पे 2 हो गए, फिर ये 3 हो गए, 1 2 3, ओके, ये 3 हो गए हमारे पास। एंड बाद में क्या करती है वो 2 अदर पॉइंट्स पर वो क्या करती है, टच करके निकल जाती है। ये टच करवानी है, जैसे मर्जी आप, 1 2, यहाँ पर देखिए काउंट कीजिए तो 1 2 3, ये 3 पॉइंट वो है जिस पर इसने कट किया है, एंड उसके बाद ये 2 पॉइंट वो है जिनके ऊपर इसने टच किया है। 3 पॉइंट पहले थे, 2 पॉइंट और आए, तो कितने ये टोटल पॉइंट्स हैं, 5 पॉइंट्स है जिनके ऊपर एक्स एक्सिस को जहाँ तो टच करती है, जहाँ कट करके चली जाती है। तो कटिंग करने वाले पॉइंट या इंटरसेक्ट करने वाले पॉइंट्स को ही हम नंबर ऑफ सॉल्यूशंस बोलते हैं या जीरोस बोलते हैं। तो ये अपने पास आ गए 5। आपने बस यही देखना है कि कितने पॉइंट्स पर ये एक्स एक्सिस को मीट करती है। तो हमारे पास ये 5 पॉइंट्स बन रहे हैं, 1 2 3 4 5, ओके। तो इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशन होने वाले हैं 5। This is our correct answer. ये CBSE 2021 में आया हुआ ये क्वेश्चन है। Please take the screenshot.
Now students, we will solve the question number 7. So what is the statement? इसको बेटा आपने केयरफुली ध्यान से रीड करना है। Alpha, if alpha beta are the zeros, alpha and betas कौन है? रूट्स है, जीरोस है, किसके? Of the quadratic polynomial. Quadratic polynomial कौन सी है? P x. P x क्या है? P x equal to x square minus k plus six into x plus two into two k minus one. इसको केयरफुली आपने रीड करना है। ये पॉलिनोमियल है जिसका ये दोनों के दोनों क्या है? जीरोस है। Then find the value of k such that, ये आपके पास कंडीशन एक आपको गिवन है, सच that का मतलब यहाँ पर कंडीशन गिवन है। सम टाइम आपको एग्जाम में यहाँ पर ऑफ भी दिया गया है, ठीक है, ये चीज़ नोट करनी है। Alpha plus beta equals to one by two alpha beta, ये यहाँ पर इनकी प्लस दी हुई है, सम दिया हुआ है, ये इनका प्रोडक्ट दिया हुआ है, ये आपने नोट करना है। ओके, सबसे पहले alpha plus beta equal to क्या है? One by two into alpha beta. ये सम ऑफ जीरोस है, ये आपके पास क्या है? प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है। हमें पता है कि जो सम ऑफ जीरो होता है वो होता है माइनस बी बाय ए। हमने नॉर्मली ये पढ़ा हुआ है कि अगर आपके पास कोई भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो, for example a x square plus b x plus c हो, तो उनमें होता है sum of zeros equals to minus b by a, and product का फॉर्मूला होता है product of zeros equals to c by a. इसी को हम यहाँ पर यूज करेंगे। ओके, तो ये हमारे पास कुछ और नहीं है, सम ऑफ जीरोस ही है। सम मतलब ये प्लस हो गया जीरोस का। Okay, this is the sum of zeros. ये आ गया अपने पास minus b by a and one by two को हमने कॉपी पेस्ट कर लिया। ये कुछ और नहीं है, ये आपके पास है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। कौन है ये? Product of zeros. Product of zero होता है हमारे पास सी बाई ए। मुझे कैसे पता लगा ये प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है? ये इनके बीच और कुछ सिंबल नहीं है तो मल्टीप्लाई हो रही है। मल्टीप्लाई को हम प्रोडक्ट बोलते हैं। प्रोडक्ट किनकी हो रही है? जीरोस की। मुझे कैसे पता लगा ये जीरोस है? ऊपर ये गिवन है। ओके, ऐसे ही मुझे यहाँ पर पता लगा कि ये सम हो रहा है, किसका सम हो रहा है? जीरोस का। तो it means ये है सम ऑफ जीरो। मैंने इसकी वैल्यू यहाँ से minus b by a put कर दी, one by two copy paste कर दिया। ये है अपने पास प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, तो ये हो गया अपने पास सी बाय ए। ओके, देखिए रजे, इसके बाद हमारे पास स्टेप है कि हम नीचे से इसको ए को कटिंग कर सकते हैं, बट आप अभी 10th में हो, ठीक है, आपको पूरा डिटेल में मैं वीडियो में सिखाऊंगा कि मैं कटिंग कैसे करूंगा। आप कटिंग करने के बजाय चाहे आप ऐसे मेरी तरह कर लेना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। ये ए ए कटिंग डायरेक्ट भी हो सकता है, पर आप क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए। अब क्रॉस मल्टीप्लाई से पहले माइनस बी बाई ए, ये बन जाएगा आपके पास सी बाई टू ए बन जाएगा। अब क्रॉस करो, जब आप क्रॉस करोगे तो ये बन गया minus B multiply two A equals to A की मल्टीप्लाई सी के साथ ए सी बन गया। चलो ये, ये ए को इधर ले आइए, इधर मल्टीप्लाई में है, लेफ्ट साइड आके दूसरी साइड आके ये डिवाइड में हो जाएगा। ओके, अब ए के साथ ए कटिंग हो गया तो मेरे पास बन गया है minus B multiply two. Okay, तो मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ यहाँ पर minus two B equals to C. Okay, दोबारा मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। देखिए माइनस बी बाई ए मैंने वैल्यू पुट कर दी इसकी वन बाई टू, ये यहाँ पर आ गया सी बाई ए। उसके बाद मैंने आपको कहा कि इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कीजिए, minus B by A C by two A आ गया अपने पास, इसकी मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दी, इसकी इसके साथ मैंने की, ठीक है, माइनस बी की टू ए के साथ मैंने कर दी एंड सी की ए के साथ ए सी बन गया। ये ए को मैंने नीचे लेकर आया, डिवाइड में हो गया, ए के साथ ए कटिंग हो गया, तो minus two B equals to C ये आ गया अपने पास। अब देखिए ध्यान से, माइनस टू बी की वैल्यू क्या है हमारे पास, ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर कुछ नहीं है तो ये ए है। दूसरा जो नंबर है हमारे पास विद सिंबल, ये बी होता है, ये ए आ गया, ये अपने पास बी आ गया। जो तीसरा हमारे पास होता है कांस्टेंट, ये होता है हमारे पास सी। फर्स्ट वन is जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, ठीक है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कौन होता है, ए होता है, एक्स का कोएफिशिएंट बी होता है, एंड जो हमारे पास लास्ट में है वो कांस्टेंट है। ओके, तो हमारे पास ये ध्यान देने वाली बात है कि हमने माइनस टू तो उठा दिया यहाँ से, कॉपी पेस्ट कर दिया, बी की वैल्यू यहाँ से उठा लेनी है। बी की वैल्यू ध्यान से देखिए, माइनस के प्लस सिक्स आ गया इक्वल्स टू सी। सी की वैल्यू यहाँ से कॉपी पेस्ट कीजिए, two into two K minus one. Okay, और यहाँ से पुट करने के बाद आपने एक बार चेक भी कर लेनी है कि कोई वैल्यू जहाँ हमारे पास कुछ रह तो नहीं गई है, ध्यान से देख लेनी है। ये माइनस माइनस जब भी आप देखोगे तो कटिंग हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो गया, टू आ गया आपके पास के प्लस सिक्स इक्वल्स टू, इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए, कैलकुलेशन कीजिए, टू टू या फोर, ये प्लस का नंबर है, ये माइनस का नंबर है, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, टू को वन से मल्टीप्लाई किया टू आ गया, और इसकी भी कैलकुलेशन कीजिए, टू को के के साथ किया टू के, इसको सिक्स के साथ किया ट्वेल्व, फोर के माइनस टू। अब के वाले एक साइड ले जाइए, ओके, विदाउट के वाले जो कांस्टेंट है वो एक तरफ लेकर आइए। मैं ऐसे करता हूँ, फोर के ये बड़ा है, ये टू के इधर जाएगा राइट हैंड साइड पर तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ट्वेल्व हमारे पास पहले ही है, ये टू इधर आएगा तो प्लस का टू हो जाएगा। ओके, तो आ गया हमारे पास फोर्टीन इक्वल्स टू टू के। अब ये टू बेटा इसके नीचे आ जाएगा क्योंकि इधर मल्टीप्लाई में है, तो लेफ्ट में आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। तो हमारे पास आ गया fourteen by two equals to K. Cutting करने के बाद आपके पास आ गया के का value seven. That is our final answer. ये हमारे पास ऑप्शन देखिए बी ऑप्शन पड़ा हुआ है। ये ध्यान देने वाली बात है इसमें सिर्फ इतनी है कि आपको ए बी एंड सी के बारे में पता होना चाहिए। एक्स स्क्वायर का coefficient is known as a A, X का coefficient B, the the constant term is known as a C. Okay, तो हमने यहाँ पर वैल्यूज पुट की और कैलकुलेशन की, हमारे पास के का वैल्यू आ गया। Please note down.